क्या 10 साल पहले कभी ये बात सोची थी कि फोन पर बटन दबाएंगे और क्याप घर के नीचे खड़ी होई होगी लेकिन ये possible हो गया ना आज हम फोन पर बटन दबाते हैं और क्याप घर के नीचे होती है और इतना ही easy हो गया पिछले 10 साल में कहीं एक जगा से दूसरी जगा जाना ऐसे ही आने वाले decade में कोई change आ सकता है तो एक बहुत बड़ा change जो शायद आने वाला है वो है कि fuel based car replace होने वाली है electric vehicle car से और जब ये cars replace होगी तो आप सोचो कि electric vehicle बनाने वाली जो manufacturing companies होगी या इसके उपर based जो के जो companies काम करती हैं वो companies कितना grow करेगी और अगर आज हम थोड़ा सा analysis करके उन companies में invest कर दें तो जैसे जैसे वो companies grow करेंगी हम भी grow करेंगे तो दोस्तों आज हमने discuss करने हैं कुछ ऐसे stocks जो electric vehicle की उपर based हैं पर पहले ये देखते हैं कि मैं आपको क्यों कह रहा हूं कि आने वाले 10 साल में electric vehicles का जो market है वो बहुत बड़ी होने वाली ह तो चलो दोस्तों शुड़ू करते हैं आज के वीडियो को नमस्कार दोस्तों मैं C.O.H.A.D. Tax Factor India की इस वीडियो में आपका स्वागत करता हूं आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि ऐसी कौन सी companies हैं जो electric vehicle या उससे related goods manufacture करती है ताकि हम उसमें invest कर सकें लेकिन उससे पहले जाना ये जरूरी है कि कितनी तरह के electric vehicles होते है Industry Analysis क्या है electric vehicles का? Government कैसे support कर रही है electric vehicles को? और last में बात करेंगे कि कौन कौन सी companies ऐसी है जिसमें invest किया जा सकता है क्योंकि मैंने अभी अभी आपको बताया जैसे जैसे ये industry grow करेगी वैसे वैसे आप भी grow करोगे अगर आप इसमें invest करते हो तो तो चलो सबसे पहले ये समझते ह है कि electric vehicle कितनी तरह के होते हैं. Electric vehicle basically दो तरीके के ही होते हैं. एक fully electric, fully electric का मतलब ये है कि इसमें सरफ और सरफ battery से ही चलेगी और किसी से नहीं चलेगी गाड़ी. लेकिन दूसरे है hybrid. Hybrid बिलकुल वैसे ही है जैसे आजकल गाड़ियां चलती है petrol come CNG. यानि कि अगर CNG खतम हो ज charging जो battery charge है वो finish हो जाती है तो गाड़ी switch कर जाएगी petrol के उपर. तो ये भी काम चल रहा है मतलब ये भी hybrid भी loop में है जल्दी ही market में आ जाएगा लेकिन fully electric गाड़ियां इस टाइम पर market में आ चुकी हैं. अब हम देखते हैं कि industry analysis क्या कहता है electric vehicle का. अगर मैं बात करूँ industry analysis की तो सबसे पहले जानना ये जरूरी है कि इंडिया की GDP के अंदर auto sector का round about 7-8% का share है. यानि कि 7-8% contribution सिर्फ auto sector से ही आता है. और तो और इंडिया की जो market है वो fourth largest auto market in the world है. जो हो सकता है जल्दी third number पर भी आ जाएग. अब जब fuel based से change होकर electric vehicle based पे आने की कोशिश करी तो 35% buyers जो हैं वो ये बात बोलते हैं कि हम 1,00,00 से जादा premium देने को भी तयार है. यानि कि अगर आज एक गाड़ी 10,00,00 रुपे की मिलती है जो fuel based है तो वो electric vehicle के लिए 11,00,00 रुपे तक भी देने को तयार है. कोई दिक्कत नहीं है. क्योंकि उनको एक चीज़ दिख रही है. क्या? कि fuel जो आज की rate में 100,101,105 तक पहुँच रहा है वो यहाँ पर electric vehicle की बात करी जाए तो उसमें cost reduction बहुत जादा है. यानि की per kilometer जो cost आएगी वो fuel based से बहुत कम है comparatively. अब बात यह है कि क्या electric vehicle बिल्कुल नए है? क्या यह पहले से चलते हुए नहीं आ रहे? महिंद्रा के गाडिती रेवा जो बहुत time से चलती हुए आ रही है electric vehicle में. लेकिन अब जो estimation लगाया जा रहा है कि electric vehicle की contribution market value होगी वो हम बढ़ते हैं government कैसे इसमें subsidy दे रही है या government कैसे initiate कर रही है कि हम जादा सा जादा electric vehicle की तरफ switch करें. देखते हैं वो क्या है? electric vehicle के लिए government बहुत जादा support कर रही है. कैसे support कर रही है? सबसे पहले समझते है GST के बारे में. GST rate जो normal fuel based car के उपर था वो था 12%. यानि कि अगर आप 10 लाग की गाड़ी लेने जाते थे तो 1,20,000 रुपे का GST देना पड़ता था मतलब 14,20,000 की गाड़ी पड़ती थी. यही अगर हम electric vehicle की बात करें तो 12% से slash करके सीधा कितना कर दिया? 5%. यानि कि 10 लाग की गाड़ी पर अब लगेंगे सिरफ 50,000. तो यह पर government ने हमारको थोड़ा सा relaxation दे दी GST rate में. इसके बाद government ने ये कहा कि भाई अब गाड़ी थोड़ी सी महंगी है, fuel based गाड़ी थोड़ी सस्ती थी, electric vehicle गाड़ी थोड़ी महंगी है तो हो सकता है, loan लेना पड़े. तो loan के उपर भी उन्हें यह बात बोली कि अगर आप loan ल 2023 से पहले ले लो. अभी तो time है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है. इसके अलावा ministry of defense पूरी की पूरी तरीके से electric vehicle पर already आ चुके हैं. और तो और FDI को भी 100% approval दे दिया है कि वो direct invest कर सकते हैं और state governments भी बहुत help कर रहे हैं. अभी recently daily government ने भी subsidy दी थी कुछ amount की, कि अगर आप electric vehicle car purchase करते हो, तो आपको subsidy मिलेगी government से. अब हम देखते हैं कि कौन-कौन सी companies ऐसी हैं, जिसमें invest किया जा सकता है electric vehicle की. चलिए move करते हैं इस वीडियो के सबसे important part पर, यानि कि वो companies के नाम बताता हूँ, जो इस electric vehicle को manufacture करेगी, या और या फिर इस related companies जो इसको service provide करेगी, या फिर जो इसके parts को manufacture करेगी. देखते हैं सबसे important part कौन सा, सबसे important part है इस गाड़ी का battery, यानि कि एक electric vehicle है, ये चलनी ही battery से है, तो battery इसका सबसे important part है, और इस time battery की market leaders हैं, अमर राजा batteries और Excite Industries Limited, दूसरा इसके लिए सबसे important है auto parts, अगर हम auto parts की बात करें, तो auto parts के लिए सबसे बढ़ीया companies कौन सी हैं इस time पर जो leaders हैं, that is, Endurance Technologies, Mother Sun Sumi Systems, and Sundaram Fasteners Limited, right, इसके बाद जो सबसे important है, वो ये है कि इस गाड़ी को charge करने के लिए, हमें power की जरुरत पड़ेगी, अब power generation की भी जरुरत पड़ेगी, और power transmission की भी जरुरत पड़ेगी, power generation यानि की power grid, और power transmission यानि की Tata power, अब एक तो हो गया कि आप गाड़ी घर पे charge करोगे, पर घर पे charge करने के बाद कहीं आप गूमने निकले हो, तो हो सकता है, रस्ते में भी आपको fast charging या charge करवानी पड़े, तो वहाँ पर कब help होगी, जैसे गाड़ी के अंदर petrol वरवाना होता है, fuel based गाड़ी में, वैसे ही electric vehicle को रस्ते में अगर charge करना पड़े, तो Indian oil companies, क्योंकि वो लोग धीरे धीरे अपने वहाँ पर charging station setup कर रहे हैं, जहाँ जहाँ उनके petrol pumps है, अब इतनी बड़ी गाड़ीों को manufacture करना है, तो industry भी तो setup करनी है, industrial machinery की, या फिर industrial help की बात करी जाए, तो वो provide करती है, griefs cotton limited, अब griefs cotton limited जो है, वो battery जो battery operated र बहुत बढ़ने वाले हैं, इसके बाद हम move करते हैं, कि कौन सी ऐसी companies हैं, जो इनको software provides करेगी, क्योंकि इन गाड़ियों को चलाने के लिए कही ना कही software की ज़रुत तो होगी, तो वो होगी data elixi limited, और अगर हम IT help की बात करी जाए, तो KPIT technologies limited हो गई, अब अगर हम automobile में जा र dealers को लेकर आए जाए, तो hero motor cop सबसे बड़ी companies हैं, और अगर हम commercial गाड़ी की तरफ जाते हैं, commercial गाड़ी यानि की buses हो गई, trucks हो गई, दीरे दीरे वो भी मतलब आज नहीं, कल नहीं, 10 साल, 15 साल बाद वो भी कहीं ना कहीं, electric vehicle की तरफ shift करने ही हैं, तो उसके लिए अशोक ले companies को analyze करो, और self decision लो, मैंने आपको सारी companies बता दी, जो इन में deal करती हैं, और अगर आप ये चाते हो, कि इन में से किसी भी companies का, मैं fundamental analysis, यानि कि थोड़ो analysis करके दिखाऊं, तो आप मुझे उस company का comment box में comment करके बताओ नाम, मैं आपके लिए उसका fundamental analysis करके आपके सामने रखू और हाँ, इस वीडियो को अपने उनी सभी दोस्ते से share करो, जो investment करते हैं, और जो नहीं करते हैं, उनसे तो पक्ता share करना, ताकि वो भी अपनी wealth create करने के लिए थोड़ा सा ध्यान दें, और इस वीडियो को like करना, और हमारे चैनल को subscribe करना, मत बूलना, मिलते हैं next वीडियो में, आज के लिए इतना ही, बाई बाई